कहते हैं कि समुद्र में मिलने से पहले एक नदी बहुत ज़ादा कापती है और डरती है वो पीछे मुड़कर उन रास्तों को देखती है कि कहां किन पहाणों से निकल के रास्तों से होती हुई और उन से जंगलों और गाउं से होती हुई आई है और वो सामने उस समुद्र को देखती है कि जिसके अंदर मिलके उसका अस्तित्व खतम हो जाना है लेकिन उसके पास और कोई चारा नहीं है पीछे नहीं जा सकता, कोई भी पीछे नहीं जा सकता पीछे जाना असंबग है, it's just impossible तो इस नदी को वो रिस्क उठाना पड़ेगा और उस समुद्र से मिलने के बाद ही इसका यह जो डर है, यह जो फियर है, खतम होगा और तभी उसे हैसास होगा, कि यह समुद्र से मिलके खतम हो जाना नहीं था बलकि समुद्र के साथ एक हो जाना था